विद्या की देवी सरसुती, माता पिता गुरू, नवग्रह की चरन बंदना, एवं यूटूब चैनल के सभी दर्शुकों को मेरा हार्दुत नमस्तार। आप सब ये प्रोग्राम देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं, इससे मैं बहुत पसंद हूँ, आगे भी आप ये सब प्रोग्राम देखते हैं, इसके लिए सब्सक्राइब करें, ताकि आपको अबाद हुप से मिल सकें, शेर करेंगे, तो आप परिवार और अपने मित्रों के स सात में देख सकेंगे कारिक्रम को आए आज हम बात करते हैं बच्चों की क्या आपके बच्चे पढ़ाई में अपना मन नहीं लगा रहे तो क्या आपने ये सूब्चा कभी कि आपने बच्चों को पढ़ने के लिए सही स्थान दिया कि नहीं दिया, कहीं आपके बच्चे चलते फिरते तो नहीं पढ़ रहें, कहीं लेट करके तो नहीं पढ़ रहें, कहीं पुरसी पे बैठ करके तो नहीं पढ़ रहें, कहीं सोफे पे लेट के तो नहीं बैठ पढ़ रहें, ये सभी चीज़ें बच्चों के सब्सक्राइब होता है बच्चे का कंसंट्रेशन फिप्थ हाउस से होता है क्योंकि एसेंडेंट से जो रेज आती है वो फिप्थ हाउस में पढ़ती है इसलिए बच्चे की शिक्षा कैसी होगी वो नहीं आ रहा है बच्चे की शिक्षा कैसी होगी बच्चे का ध्यान कैसा होगा शिक्षा के प्रतिम का रुझान कैसा होगा और आगे चल करके किस तरीके से अपनी विद्या को बढ़ा सकेंगे सबसे पहले इसलिए कंसंट्रेशन की जरुरत होती है आपको बच्चे के लिए वो सुविधा प्रदान करनी चाहिए ताकि बच्चा सही तरीके से पढ़ सके अगर आपका बच्चा मेश लगन का एरीस एसेंडेंट का है तो आप उसके लिए बैटने की विवस्ता पूर्व दिशा की ओर करें पश्चिम में उसकी पीठ हो आगे उसका टेबुल हो और तब वो जब बैट करके पढ़ेगा तो उसका कंसंट्रेशन बहुत अच्छा होगा और आप देखेंगे उसके अंदर में कितना अधिक परिवातन हुआ ये ध्यान रखें कि ये जो बात में आपसे बता रही हूँ ये लगन पर आधारित है तो राशी पर आधारित नहीं है उसके बाद में व्रिश राशी टॉरस एसेंडेंट व्रिश राशी वानों के लिए भी बच्चे का मूँ पूर्विदिशा की ओर करके बैटना बहुत शुक होता है क्योंकि शुक्र पानी की तरह से बह जाता है तो सुरी की किरने उसको अधिक प्रवल करती है और वो अच्छी तरीके से पढ़ सकता है और उसके अंदर में स्थिर्था आ सकती है अब बात करते हैं मिथून लगन वाले बच्चों की तो मिथून लगन वालों के लिए सबसे शुख दिशा है उत्तर दक्षिन की तरफ उसकी पीठ रखें और उत्तर की तरफ उसका टेबुल रखें और उस पर वो बैट करके पढ़ें तो बहुत जल्दी वो सीखेगा बीच में आपको एक बात ये बताना चाहरे हूं कि हमेशा ध्यान रखें कि कहीं ऐसा तो नहीं कि जिस दिशा में भी आप बच्चे का मुँख कर रहें उसके आगे में टॉयलेट है अगर टॉयलेट है तो फिर आप उस दिशा में बच्च कर्क लग्ण माले बच्चों की लिए भी पूर्व दिशा अब आती है बात सिंह की सिंग लगन का मालिक सूरी होता है सूरी से हमेशा उसको अच्छी प्रतिभा, अच्छा ज्यान और अच्छा कंसंट्रेशन होगा तो बच्चे का मुँँ आप पूर्म दिशा की ओर रखे और पीट पश्चिम दिशा की ओर रखे अब बात आती है कन्या लगनवालों के लिए सबसे शूर है उदर आप मुँ करके बैठ करके बच्चे को पढ़ाएंगे तो उसका ध्यान बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाई में लगेगा फिर तुला तुला लगनवालों के लिए भी आप उत्तर दिशा का चुनाव करें बच्चे की पीठ दक्षिन में और मुँ उत्तर की ओर रखें अब ब्रिश्चिक ब्रिश्चिक लगनवालों के लिए पढ़ने के लिए सबसे शुम दिशा होती है पूर्म की ओर, पूर्म की ओर मूं करके बैठे, तो सब तरीके से जल्ली से बच्चा सीख सकता, फिर धनू, धनू लगने वालों के लिए भी पूर्म दिशा शुबने, और अगर उनकी पीट पस्टिम में हो, और सामने देख करके पढ़े पूर्म की ओर, तो सुरी की प्रका उनको उत्तर की ओर मूं करके बैठ करके पढ़े से बहुत ही शुब होगा, कुम राशी वाले, कुम लगनवाले, कुम लगनवालों के लिए पूर्म दिशा और उत्तर दिशा दोनों ही शुब है, वो अगर पूर्म दिशा की ओर मूं करके बैठते हैं, तो उनकी पस्टिम में पीठ होगी और उस्तरदिशा की ओर मुह अगर करके बैठते हैं तो तक्सी में हुँगा अब बात करते हैं मीन लगन की मीन लगन मालों के लिए उर्वत तरदिशा बहुत सूब होती है और हमेशा ही वह पुर्म की ओर अगर ज्यान प्राप्त करना चाहते हैं बैठेंगे तो उनके लिए बहुत इशू होगा उत्तरदिशा से भी उनको यान बहुत अच्छा प्राप्त होगा यह तो मैंने आपसे मुह किस तरफ करके बैठें इसकी बात बताई अब हम आपसे एक दो बात और हम करना चाहरे हैं कभी भी बच्चों से नीगेटिव बात मत करिए त को इसा ना करके ऐसा करो, ऐसा करो, ऐसा करो कहें। बिल्ली, शेर, मगरमच, दोड़ते हुए घोड़े, गधे, घड़ियाल, इन सब की तस्लिप नहीं लगाएं, वो सब बच्चे को डिस्ट्रेक्ट करते हैं, लड़ाई जगड़े के लिए उद्यत करते हैं, ऐसे ही तलबारवाजी का नहीं रखें, तीर कमान का नहीं रखें चाकू का नहीं रखें, किसी भी अस्त्र सस्त्र का प्रदर्शन वहाँ पे न करें, टेवल पे भी नाठ्वनी न लगाएं, अगर आपकी बहुत इच्छा हो, तो श्रीयंत्राप रख सकते हैं, जिससे बच्चे का धान उसमें लगेगा, और वो सही तरीके से पढ़ाई कर सकते हैं, ध्यान रखें, बच्चे ही आपकी निभी हैं, अगर वो अपनी शिक्छा से आगे बढ़ते हैं, तो ही आपका जन सफल है, क्योंकि माता पिता अपने बच्चे को कितना भी धन छोड़ करके चले जाया, लेकिन अगर शिक्छित नहीं कर पाते हैं, तो वो अंत मे दुखी ही रह जाते हैं, जिसलिए बच्चों का ध्यान रखें, मैं और भी बहुत सारी बातें बच्चों के लिए आपको बताते रहूंगी, स्टे टून, नमस्यार